जागन मिदान सभा की बज़र सद्रों के अंतमदन सत्ता पक्ष के विदायक सिता सोरें ने सदन को जनता के लिए लापकारी बताया साथ ही साथ उन्होंने 1932 आधारित खतियान की बात कही ओबिसी आरक्षन के मुद्धे पर उन्होंने कहा कि 27 प्रतिशत आरक्षन मिले उन्होंने साइब गंज दुरगटना की भी सीबियाई जांच की मांगी है अवेद उत्खनन पर भी कहा कि इसकी जांच सीबियाई से हो अंतिम दिन है और ये बजट सत्र कितना जन हीत में रहा हमारे साथ सत्ता पक्ष की विधायक सीता सोरेन है माम कितना सफल रहा है आप बहुतो आने वाले दिन में पता चलेगा कितना सफल रहेगा पब्लिक भी बताएंगे आप अप अपने छेतर की कितनी समस्या को रख पाई कितना उसका समाधान हो पाया दिखे रखे तो है कार होता है समाधान होता है जो हम रखते हैं जो जिस तरह से चोटे-चोटे पूल पुलिया और रोड का काम पर का जिस वे वह सुरूब से उस पर स्टेंड हुए है जिसे पिछले सरकार थी रगबारदास की सरकार उस समग भी हम लग 32 के पक्ष में ही थे हमारे कुछ कुछ मंतरी सब भी बोल रहे हैं यह हैं निस बठीच लागू होना चाहिए खातेयान तो आप देखते हैं साहिब गंज में जहाज दुरगटना कर सकते हैं कि बहुत बड़ी दुरगटना हुई है उस पर क्या कहेंगे अब देखे दुरगटना तो होती रहती है तो होनी है आप उसको कोन रोक सकता है अगर जांच का भी सह है तो उस पर भी हम लोग जांच करने के लिए हैं अब देखे हम लोग तो सुरू से जो बोले हुए थे सरकार जो बनती है तो विसी को 27 परसन आरक्षन दिया जाएगा अभी हमारी सरकार है बिचार कर रही है ये थी सत्ता पक्ष की विधायक सीता सोरेन जो की कई सारी मुद्दों पर बात की कैमरा परसन प्रदीब के साथ मेर विचे शर्मा कसी स्मिल श्राची